Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, न्यू प्रैक्टिस का ये तीसवां प्रैक्टिस है। मैं M P वर्ग two three U P T G T P G T U P L T grade Bihar B P S C T R E four and सभी Physical Education कंपटीशन एग्जाम के लिए प्रिपरेशन डेली बेसिस पे प्रैक्टिस करा रही हूँ। आप डेली बेसिस में मेरे साथ जुड़े रहिए और थ्योरी सेशन पढ़ना चाहते हैं तो चैनल के Playlist में जाइए, सभी टॉपिक का Playlist बना हुआ है और स्टेप बाय स्टेप वीडियो बना हुआ है। तो दोस्तों, गैपिंग न करते हुए डेली हम लोग लगातार में बहुत शक्ति होती है और लगातार लगे रहिए और जब भी वैकेंसी आएगा आपका एक सीट जरूर रहेगा। तो चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन नंबर वन है, क्रिकेट का प्रचार प्रसार किस काल में हुआ? तो दोस्तों, क्रिकेट का प्रचार प्रसार जो है वो ब्रिटिश काल में हुआ। जैसे कि क्रिकेट को सबसे पहले क्रिकेट का मूल नाम क्लब बॉल था और क्रिकेट का बाइबल इंग्लैंड की विजडन मैगजीन यानी पत्रिका को कहा जाता है। और ये भारत में इसका जो शुरुआत हुआ सत्रह सौ इक्कीस में अंग्रेजों के द्वारा हुआ, ये भी याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर दो है, भारतीय शिक्षा आयोग द्वारा शारीरिक शिक्षा को मान्यता दी गई। When was physical education recognized by the Indian Education Commission के द्वारा भारतीय शारीरिक शिक्षा को मान्यता अठारह सौ बयासी में दिया गया। क्वेश्चन नंबर थ्री है, ध्यानचंद पुरस्कार किस वर्ष से शुरू किया गया? तो दोस्तों, ध्यानचंद पुरस्कार को दो हज़ार दो से शुरू किया गया। ध्यानचंद पुरस्कार को दो हज़ार दो से शुरू किया गया। यह पुरस्कार खेलों में जीवन भर के लिए उपलब्धियों हेतु प्रदान किया जाता है। पुरस्कार के अंतर्गत प्रत्येक खिलाड़ी को वर्तमान में दस लाख रुपए दिया जाता है। जैसा कि खेल के क्षेत्र में भारत में दिया जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार वर्तमान में मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार हो गया है। पहले इसका नाम राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार था, जिसके शुरुआत उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में हुआ था। वर्तमान में मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार में पच्चीस लाख धनराशि दिया जाता है। दूसरा है सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार के अंतर्गत अर्जुन पुरस्कार, जिसकी शुरुआत उन्नीस सौ इकसठ में हुआ, इसमें पंद्रह लाख धनराशि दिया जाता है। द्रोणाचार्य पुरस्कार, जिसकी शुरुआत उन्नीस सौ पचासी में हुआ, जिसमें पंद्रह लाख रुपए दिया जाता है। लाइफ टाइम अचीवमेंट के लिए ध्यानचंद पुरस्कार दो हज़ार दो से शुरू हुआ, जिसमें दस लाख रुपए दिया जाता है। एंड मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी माका ट्रॉफी जो है उन्नीस सौ छप्पन सत्तावन में, जिसमें पंद्रह लाख रुपए दिया जाता है।
क्वेश्चन नंबर चार है, सर्वप्रथम ओलंपिक ऑर्डर सम्मान किसे प्रदान किया गया? Who was first awarded the Olympic order? तो दोस्तों ओलंपिक ऑर्डर की शुरुआत 1975 में हुआ था और आईओसी द्वारा ओलंपिक के विकास में सहयोग देने वाले व्यक्ति को दिया जाता है। ओलंपिक मूवमेंट के लिए दिया जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार है ओलंपिक ऑर्डर। पुरस्कार के तीन स्तर होते हैं, गोल्ड, सिल्वर एंड ब्रॉन्ज। पुरस्कार स्वरूप दो सोने की चैन जिसमें ओलंपिक के पांच छल्ले बने होते हैं। जो सोने की चैन होती है जैतून के पत्ते और टहनियों के आकार की होती है। खिलाड़ियों में यह अभी तक पुरस्कार दिया गया है तो रोमानिया की जिम्नास्ट नादिया कोमानसी को, जो दो बार उसको दिया गया है नादिया कोमानसी को उन्नीस सौ तिरासी में, दो हज़ार चार को। एंड पहला पुरस्कार दिया गया है एवरी ब्रेडेज को अमेरिका के, जो सबसे युवा पुरस्कार अर्जित करने वाली व्यक्ति बनी थी। भारत में सर्वप्रथम यह पुरस्कार स्वर्गीय श्रीमती इंदिरा गांधी को उन्नीस सौ तिरासी में दिया गया था और उन्नीस सौ बयासी के नौवीं एशियाड के सफल आयोजन के लिए। तो सबसे पहले भारत में दिया गया यह सम्मान इंदिरा गांधी को, ठीक है। और उसके अतिरिक्त अभी तक भारत के ओलंप-, भारत के लोगों को ओलंपिक ऑर्डर विजेता हैं, जैसे कि आपके, अ, Zal D Pardiwala silver and L N Khurana, doctor Chatterjee, Ashwini Kumar, Chaman Lal Mehta, M Dulare, Moolchand Chauhan, Jasdev Singh आदि, इन सबको ओलंपिक ऑर्डर मिला हुआ है भारत में। क्वेश्चन नंबर फाइव है, हॉकी खेल में हरे कार्ड द्वारा किस प्रकार का संकेत दिया जाता है? Which type of signals indicated by green card in hockey? तो दोस्तों तीन कार्ड का प्रयोग किया जाता है हॉकी में, हरा, पीला व लाल, ग्रीन, येलो और रेड। इसमें से हरा कार्ड यानी कि ग्रीन कार्ड दिखाने का मतलब होता है चेतावनी, यहाँ पे चेतावनी का संकेत दिया जाता है, राइट है। और पीला कार्ड दिखाने का मतलब होता है कि कम से कम पाँच मिनट के लिए खेल से लंबित किए, खेल से बाहर किया जाता है। और अगर लाल कार्ड दिखाए, दिखाने पर खिलाड़ी को पूरे समय के लिए खेल से बाहर कर दिया जाता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि फार्मूला वन रेसिंग में पीली झंडी किस प्रकार का संकेत करती है? तो दोस्तों फार्मूला वन जो है रेसिंग जो होता है उसमें जब एक लहराते हुए पीला झंडा दिखाएंगे तो चालकों को धीमे होने का संकेत देती है, तो ये धीमे होने का संकेत। और कहीं दो पीला झंडा एक साथ लहराते हुए दिखाएंगे तो उसका मतलब होता है कि किसी भी समय रुकने के लिए तैयार रहने का संकेत होता है। क्वेश्चन नंबर सेवन है, टेबल टेनिस की गेंद का वजन कितना होता है? What is the weight of table tennis ball? तो, तो दोस्तों सबसे कम वजन होता है टेबल टेनिस के बॉल का दो दशमलव सात ग्राम होता है। कितना होता है टेबल टेनिस के बॉल का भार? टू पॉइंट सेवन ग्राम होता है। यहाँ पे दिया नहीं है इसलिए टू पॉइंट फाइव ग्राम यहाँ पे राइट मान लिया गया है।
यह गेंद सफ़ेद और नारंगी कलर का होता है, ठीक है, सबसे हल्का होता है और इसका व्यास 40 एम एम होता है, ये भी याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर आठ है, अंतर्राष्ट्रीय वॉलीबॉल फेडरेशन का गठन कब हुआ? When was the International Volleyball Federation formed? तो दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय वॉलीबॉल संगठन का जो गठन हुआ उन्नीस सौ सैंतालीस में किया गया था, पेरिस फ्रांस में। और उन्नीस सौ उनचास में इस खेल की विश्व चैंपियनशिप यानी वर्ल्ड कप हुआ। क्वेश्चन नंबर नाइन है, नॉकनी एक किस्म की आम मुद्रा विकृति है जिसे किस योगासन से ठीक किया जा सकता है? दोस्तों दो घुटने से संबंधित विकृतियां होती हैं, एक होता है बाउलेग या जेनुवरम, जिसे हम धनुषाकार टांगे यानी बंडीनेस और बंडी लेग भी कहते हैं, जो घुटने जो है दोनों तरफ बाहर की ओर निकल जाती हैं, ओ की आकृति बनाती हैं, इसे हम कहते हैं बाउलेग या जेनुवरम। दूसरा होता है नॉकनी या जेनुवल्गम, यानी गम जैसे सट जाना, यानी घुटने आपस में सट जाती हैं, टच करती हैं, यक्स की आकृति बनाती हैं। इसकी विकृति होने की ज़्यादा संभावना फ्लैट फुट के कारण होती है। तो इसको हम कैसे ठीक कर सकते हैं? तो इसके लिए जो ऑप्शन है इसमें गोमुख आसन से इसको ठीक किया जा सकता है करेक्टिव एक्सरसाइज के द्वारा। तो यहाँ पे गोमुख आसन आपका राइट आंसर हो जाएगा। उसके अलावा नियमित घुड़सवारी करने से एंड कुछ समय के लिए नियमित रूप से पद्मासन व गोमुखासन अवश्य करना चाहिए। दोनों घुटनों के बीच में तकिया रखें तथा कुछ समय तक बिल्कुल सीधे खड़े रहें। उसके अलावा वर्किंग कैलिपर्स का प्रयोग करें, कॉड लीवर ऑयल का प्रयोग करें। गंभीर विकृति होने पर इससे ज़्यादा नहीं ठीक हो रहा है तो आपको पास डॉक्टर के पास जाना चाहिए। क्वेश्चन नंबर दस है, मैकलीलैंड द्वारा विकसित मानव व्यवहार विधि में प्रयुक्त संक्षिप्त रूप एन ए सी एच किसके लिए प्रयोग किया गया है? तो दोस्तों यह शब्द प्रयोग किया गया है ड्राइव टू अचीव के लिए। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, अधिक ऊंचाई पर जाने के बाद प्रथम कुछ दिनों के दौरान किस भौतिक शारीरिक परिवर्तन को अनुभव करने की संभावना होती है? तो which physical changes is likely to be experienced during the first few days after travelling to high altitude? तो दोस्तों अधिक ऊंचाई पर क्या होता है, ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, ऑक्सीजन का दबाव बढ़ जाता है, जिससे उसकी पूर्ति करने के लिए हम ज़्यादा जल्दी जल्दी सांस लेने लगते हैं, हमारा ब्लड प्रेशर हार्ट रेट दोनों बढ़ जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, बढ़ा हुआ रक्तचाप, इंक्रीज ब्लड प्रेशर। याद रखिएगा अधिक ऊंचाई पर जाने के बाद प्रथम कुछ दिनों के दौरान जो हमारा ब्लड प्रेशर होता है स्पंदन दर, पल्स रेट और ब्लड प्रेशर दोनों बढ़ जाता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि पहाड़ों पर या अधिक ऊंचाई पर ऑक्सीजन की मात्रा वातावरण से बहुत कम होती है, जिससे शरीर में उसकी अधिक ऑक्सीजन की पूर्ति होती है, हृदय गति बढ़ जाती है। क्वेश्चन नंबर बारह है, मांसपेशियों को मांसपेशियों को पूर्ण टोन रखने का एकमात्र उपाय है। The only way the only way to keep muscles full toned. तो दोस्तों यहाँ पे आप पढ़ेंगे कि यहाँ पे सबसे उत्तम यहाँ पे ऑप्शन हो जाएगा उचित और पर्याप्त व्यायाम करना। डेली बेसिस पे जितना आपको चाहिए आपकी बॉडी को उचित और पर्याप्त व्यायाम करने से मांसपेशियों को पूर्ण टोन रखने में सहायक होता है। पेशीय टोन मांसपेशियों की आंतरिक विशेषता नहीं है, अपितु यह तंत्रिका की एक प्रतिवर्ती क्रिया का रूप है। पूर्ण मांसपेशी टोन प्रत्युत्तर समय से सर्वाधिक संबंधित होता है। क्वेश्चन नंबर तेरह है, एक अकेला नर्व इम्पल्स उत्पन्न करता है, एक single nerve impulse to generated by. दोस्तों एक सिंगल नर्व इम्पल्स एक बार, केवल एक बार संकुचन उत्पन्न करता है और इस प्रकार का यह अन्य नर्व इम्पल्स के अभाव में पेशीय कोशिकाओं के सतत संकुचन को रोकता है। क्वेश्चन नंबर चौदह है कि निम्न पाठ्य योजना का सिद्धांत नहीं है। निम्न में से कौन सा पाठ्य योजना, which of the following is not a principle of lesson planning. तो दोस्तों लेसन प्लानिंग बनाते समय हम अपने पर नहीं, बच्चों के विषय क्या है और बच्चों का उम्र क्या है, लिंग क्या है, कैपेसिटी क्या है, इस सब पर ध्यान रख के हम लेसन प्लान बनाते हैं। तो अध्यापक का अनुभव इसमें आपका पाठ्य योजना लेसन प्लान का सिद्धांत नहीं है। उसके अलावा उम्र और लिंग, गर्म करना, उन्नति यानी एडवांसमेंट, ये सभी चीज़ें आपके हैं। तो पाठ्य योजना में शिक्षक अपनी कक्षा में बेहतर शिक्षण के लिए कई सारे तरीके अपना सकते हैं, लेकिन सबसे आवश्यक है कि कक्षा में जो विषय वस्तु पढ़ाई जा रही है उसके लिए एक योजना बनाई जाए। इस योजना को हम पाठ्य योजना या लेसन प्लान कहते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, सिस्टोलिक और डायस्टोलिक दबाव के बीच के अंतर को हम क्या कहते हैं? तो the difference between the systolic and diastolic pressure is known as. तो दोस्तों सिस्टोलिक एंड डायस्टोलिक प्रेशर के बीच के अंतर को हम कहते हैं पल्स प्रेशर। क्या कहते हैं? Pulse pressure. सिस्टोलिक दबाव हृदय कोष्ठों के संकुचन से उत्पन्न होता है, जबकि डायस्टोलिक दबाव इनके प्रसार या विश्राम रेस्ट अवस्था के कारण उत्पन्न होता है। क्वेश्चन नंबर सोलह है, निम्न में से कौन सा घटक शारीरिक क्षमता और स्वास्थ्य यानी वेलनेस को प्रभावित करता है? तो दोस्तों इसमें सबसे ज़्यादा प्रभावित करता है आपका विस्फोटक शक्ति, एक्सप्लोसिव पावर।
क्वेश्चन नंबर सत्रह है, किसी भी प्रतियोगिता के बाद यह प्रशिक्षण लाभदायक है। Which training is beneficial after any competition. तो बिफोर यानी कि पहले कंपटीशन, बिफोर एनी कंपटीशन तो हम कहते हैं वार्मिंग अप यानी गरमाना, और आफ्टर एनी कंपटीशन यानी कंपटीशन के बाद या प्रशिक्षण के बाद हम क्या करते हैं, ठंडा करते हैं बॉडी को, तो लिम्बरिंग डाउन करते हैं। क्या करते हैं, कूलिंग डाउन या लिबरिंग डाउन उसे बोला जाता है। कूल डाउन या लिबरिंग डाउन को वार्मिंग डाउन भी कहा जा सकता है। किसी स्पर्धा या प्रतियोगिता या प्रशिक्षण के बाद शरीर के को फिर से सामान्य अवस्था में लाने को लिम्बरिंग डाउन या कूलिंग डाउन कहा जाता है। कूलिंग डाउन शरीर को धीरे धीरे थकावट या प्रयास की अवस्था से आराम या लगभग आराम की दशा में लाने की प्रक्रिया होती है। इसका अति महत्वपूर्ण उद्देश्य लैक्टिक अम्ल के स्तर को घटाना होता है। दिल की धड़कन और श्वास दर को सामान्य करना यानी कि reduce heart and breathing rates करना होता है। लिम्बरिंग डाउन यानी ठंडा होना क्रिया किसी प्रशिक्षण कार्यक्रम या खेल प्रतियोगिता के तुरंत बाद करना अत्यंत आवश्यक होता है, जिससे ब्लड सर्कुलेशन आपका बना रहे, कहीं आपका जमे ना ही आपके जो मसल्स होता है। ठीक है, तो पाँच से दस मिनट का मंद गति से टहलना चाहिए। निम्न स्तर के व्यायाम तथा वितरण कूल डाउन कहलाता है। शारीरिक श्रम करने के पश्चात जो है इसमें आपका हृदय की बढ़ी हुई धड़कन को धीरे धीरे समान किया जाता है और थकावट को से निजात दिलाने में सहायक सिद्ध होता है। क्वेश्चन नंबर अठारह है, किस प्रकार का नेतृत्व टीम निर्माण में, संघर्ष विघटन में और नैतिक विकास पर ध्यान देता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका सामाजिक नेतृत्व। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, पाठ योजना की भाषा होनी चाहिए। The language of a lesson plan should be. तो दोस्तों कभी भी लेसन प्लान आई सब का बात आए तो आप हमेशा विषय से संबंधित करके आंसर दीजिएगा, आपका आंसर गलत नहीं होगा। तो पाठ योजना की भाषा हम भाई कोई भी पाठ योजना हम विषय कौन सा है उसके अनुसार हम बनाते हैं। तो पाठ योजना की भाषा बहुत विधिपूर्वक और विषय वस्तु से संबंधित होना चाहिए। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा विधिपूर्वक व संबंधित। क्वेश्चन नंबर बीस है कि निम्न में से किसे स्वास्थ्य संबंधी शारीरिक क्षमता का घटक नहीं माना जाता है? तो which of the following is not considered a component of health related physical fitness. तो फिजिकल फिटनेस को दो भागों में बांटा गया है, health related physical fitness and motor skill related physical fitness.
हेल्थ रिलेटेड फिजिकल फिटनेस के अंतर्गत muscular strength, muscular endurance, cardio respiratory endurance, flexibility coordination, sorry sorry दोस्तों, बॉडी कंपोजिशन आता है। और मोटर में आपका strength, endurance, flexibility, speed, coordination आता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि कौन आपका हेल्थ रिलेटेड फिजिकल फिटनेस से संबंधित नहीं है, तो फ्लेक्सिबिलिटी है, शारीरिक संरचना है, मांसपेशीय शक्ति सहनशीलता है, यानी flexibility, body composition, muscular strength, endurance है, बट स्पीड नहीं है। स्पीड यानी गति क्या है, मोटर से संबंधित है, मोटर स्किल से। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, रग्बी फुटबॉल में मैदान की लंबाई चौड़ाई कितनी होती है? तो दोस्तों रग्बी फुटबॉल जो होता है उसकी मैदान की लंबाई चौड़ाई एक सौ दस गुणे पचहत्तर गज होती है, यानी एक सौ दस मीटर आपका गज आपका लंबाई और पचहत्तर गज आपका चौड़ाई होता है। क्वेश्चन नंबर बाईस है, ब्लड शुगर के लिए उपयुक्त व्यायाम है। Which exercise is suitable for blood sugar? तो दोस्तों walking is the best exercise for blood sugar. तो सबसे टहलना यानी कि वॉकिंग बेस्ट एक्सरसाइज है आपके ब्लड शुगर के लिए। क्वेश्चन नंबर तेईस है, विटामिन डी का रासायनिक नाम क्या है? तो मैंने आपको ट्रिक बताया हुआ था दोस्तों, रथ एक टॉफी, र से हो जाएगा आपका विटामिन ए का रासायनिक नाम रेटिनॉल, थ से हो जाएगा रथ, थ से हो जाएगा थायमिन, विटामिन डी का बी का रासायनिक नाम। एक ट्रॉफी, एक से ए से हो जाएगा एस्कॉर्बिक अम्ल, विटामिन सी का रासायनिक नाम, क क से कैल्सीफेरॉल, विटामिन डी का रासायनिक नाम। ठीक है, विटामिन डी का रासायनिक नाम क्या होगा? कैल्सीफेरॉल, ऑप्शन नंबर डी। तो रथ एक टॉफी, टे से हो जाएगा टेकोफेरॉल, विटामिन ई का रासायनिक नाम, फी से फिलोक्विनोन, विटामिन के का रासायनिक नाम। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, थ्रोम्बोसाइट्स कहा जाता है। तो दोस्तों आरबीसी, डब्ल्यूबीसी एंड प्लेटलेट्स में से आरबीसी को हम एरिथ्रोसाइट, डब्ल्यूबीसी को ल्यूकोसाइट एंड प्लेटलेट्स को हम थ्रोम्बोसाइट कहते हैं, जो ब्लड को थक्का जमाने में मदद करता है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, एपिलेप्सी रोग का संबंध है। Epilepsy is related to what? दोस्तों एपिलेप्सी जो मिर्गी जिसे कहा जाता है, ये नाड़ी संस्थान से संबंधित है, नर्वस सिस्टम से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, यहाँ पे आपको मिलान करना है। ग्लूकोज है, हीमोग्लोबिन है, डायफ्राम है, हृदय है। एकदम ईजी है आपको, आपके लिए, जस्ट आप मिलान करिए। तो यहाँ ब्लड ग्लूकोज क्या है दोस्तों, तो ब्लड शुगर हो जाएगा। ठीक है, तो ए हम यहाँ पे मिलाते हैं, ए बी सी डी, तो ग्लूकोज क्या हो जाएगा, ब्लड शुगर, यानी कि ए का थ्री हो जाएगा। हम हीमोग्लोबिन क्या होता है, किसमें पाया जाता है दोस्तों, आरबीसी, लाल रुधिर कणिका में पाया जाता है, तो बी का फोर हो जाएगा। डायफ्राम क्या है, हमारे श्वास की पेशी है जो पसलियों से लगी होती है, तो डी सी का वन हो जाएगा। एंड हृदय का हृदय, ठीक है, तो डी का टू। इस प्रकार थ्री फोर वन टू कहाँ पे दिख रहा है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, निम्न में से कौन सा खेल उद्भव, खेल का उद्भव भारत में हुआ माना जाता है? तो इसका आप जान रहे हैं दोस्तों, अठारह सौ पंचानवे में विलियम जी मोर्गन ने अमेरिका में किया था वॉलीबॉल का, बास्केटबॉल का भी जेम्स नेस्मिथ ने अठारह सौ इक्यानवे में अमेरिका में किया था। ठीक है, जूडो का जन्म जापान में हुआ है और शतरंज का जन्म जो है वहाँ भारत में हुआ है। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, विजडन पत्रिका का प्रकाशन कब आरंभ हुआ? When did the publication of Wisden magazine begin? तो दोस्तों विजडन पत्रिका क्रिकेट से संबंधित है, तो विजडन पत्रिका को क्रिकेट का बाइबिल भी कहा जाता है। इसमें प्रतिवर्ष दुनिया के सर्वश्रेष्ठ पाँच खिलाड़ियों को स्थान मिलता है और इसका प्रकाशन अठारह सौ चौंसठ से प्रारंभ हुआ। याद रखिएगा अठारह सौ चौंसठ से, और प्रत्येक वर्ष इसमें पाँच सर्वश्रेष्ठ दुनिया के सर्वश्रेष्ठ पाँच खिलाड़ियों का स्थान मिलता है। इसका प्रकाशन अठारह सौ चौंसठ में हुआ। चौंसठ में इंग्लैंड के जॉन विजडन द्वारा क्रिकेट खिलाड़ी जो थे उनके द्वारा शुरू किया गया था। क्वेश्चन नंबर उनतीस है कि राइडर कप किस खेल से संबंधित है? Ryder Cup is related to which sports? दोस्तों राइडर कप जो है वह संबंधित है गोल्फ से। क्वेश्चन नंबर तीस है, गोल्डन गर्ल किसकी आत्मकथा है, किस खिलाड़ी की? तो दोस्तों golden girl is the autobiography of which sports person? तो ये है पीटी उषा की, आप सबको पता है। क्वेश्चन नंबर इकतीस है कि खेल जगत में अधिकाधिक विशेषज्ञता के प्रविष्ट होने के फलस्वरूप खेल प्रशिक्षण को कैसा बनाए जाने पर अपेक्षाकृत अधिक बल दिया जा रहा है। तो वर्तमान में इसको खेल परक, स्पोर्ट्स ओरिएंटेड या स्पोर्ट्स स्पेसिफिक बनाने में अधिक जोर दिया जा रहा है। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है कि यह परिभाषा किसने दी है कि शारीरिक शिक्षा संपूर्ण शिक्षा का वह अंग है जिसका संबंध बहुपेशी प्रक्रियाओं तथा उनसे संबंधित अनुक्रियाओं के साथ है। तो यह परिभाषा आप सुनते सुनते थक गए हैं, ये भी नहीं इसका यह परिभाषा है। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, निम्न में से कौन सा बिंदु शारीरिक शिक्षा को एकेडमिक विषय बनाने में सहयोगी है दोस्तों? तो वह है जो वर्तमान में किनेसियोलॉजी, बायोमैकेनिक्स, बहुत सारे वैज्ञानिक साइंटिफिक प्रिंसिपल आ रहे हैं, वो इसको एकेडमिक विषय बनाने में सहयोगी है। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, आपको इसमें मिलान करना है, आपको स्पोर्ट ट्रेनिंग से रिलेटेड है।
तो कोऑर्डिनेशन क्या है? कोऑर्डिनेशन हमारे समस्त अंगों को प्रयोग करके उसको संतुलन बनाए रखना, यानी कि आपका आ, हम बात करते हैं यहाँ पे ए बी सी डी, ठीक है। तो कोऑर्डिनेशन यहाँ पे सबसे पहले जो आपको आता है उसको पहले लगाइए। आपको क्या आता है इसमें आप देख सकते हैं कि शक्ति, शक्ति किसे कहते हैं? तेज गति से बल उत्पन्न करने की क्षमता। तो बी का क्या हो जाएगा? फोर हो जाएगा। बी का क्या हो जाएगा? फोर हो जाएगा। तो यहाँ पे बी का फोर आपका राइट आंसर हो जाएगा, बी का फोर हो गया। और गति, गति क्या है? हमारे अंगों को, शरीर के अंगों को तेज गति से हिलाना, ठीक है। डी का थ्री हो जाएगा। अब बचा क्या आपका? प्रतिक्रिया समय। प्रतिक्रिया क्या होता है? रिएक्शन टाइम। जैसे हम बंदूक का आवाज़ सुनते ही जस्ट हम दौड़ना शुरू कर देते हैं हंड्रेड स्प्रिंट दौड़ों में, तो प्रतिक्रिया समय क्या है कि उत्प्रेरणा देने और शारीरिक प्रतिक्रिया के बीच व्यतीत होने वाला समय, तो सी का वन हो जाएगा। अब बचा क्या? समन्वय यानी कोऑर्डिनेशन। तो ये क्या हो जाएगा? शरीर ए का टू हो जाएगा। शरीर गतिविधि को निर्बाध और प्रभावी तरीके से करने की क्षमता को हम क्या कहते हैं? कोऑर्डिनेशन। कोऑर्डिनेशन हम समन्वय कैसे बनाएंगे? किसी भी गतिविधि को हम बिना बाधा के अच्छे ढंग से, प्रभावी ढंग से मैनेज करेंगे, उसको हम कोऑर्डिनेशन कहेंगे, ठीक है। तो ए का हो जाएगा टू। इस प्रकार two four one three, two four one three कहाँ दिख रहा है? ऑप्शन नंबर डी में। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। इस तरीके से इसको मिलाया कीजिए। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, मानव शरीर में फॉर्टलेक विकसित होती है। Fartlek develop in human body through. तो दोस्तों फार्टलेक शब्द स्वीडिश शब्द है जिसका अर्थ होता है स्पीड प्ले। तो मानव शरीर में फार्टलेक विकसित होता है गति से, ठीक है। और इस किस चीज़ को डेवलप करता है? एंड्योरेंस को डेवलप करता है। तो यह फॉर्टलेक यह उन्नीस सौ सैंतीस में गोस्टा होमलर ने खोजा था, जो इंडोरेंस डेवलप करता है। फॉर्टलेक शब्द स्वीडिश शब्द है जिसका अर्थ होता है गतिज प्ले यानी स्पीड प्ले, और इसमें अभ्यास की गति अपनी इच्छा अनुसार परिवर्तित की जा सकती है और बिना पूर्व नियोजित ढंग से किया जाता है, इसलिए इसे स्पीड प्ले मैनिपुलेशन कहते हैं। तो यहाँ पे मानव शरीर में फार्टलेक विकसित होती है गति से, और यह क्या विकसित कर, करने की विधि है? एंडोरेंस डेवलप करने की विधि है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, हाई एल्टीट्यूड पर प्रशिक्षण के भार को सहन करने की क्षमता को हम क्या करते हैं? जैसे कि आप जानते हैं हाई एल्टीट्यूड यानी अधिक ऊंचाई पर जो हमारा ऑक्सीजन लेवल होता है कम हो जाता है, दबाव प्रेशर बढ़ जाता है, जिसके कारण हमारा ब्लड प्रेशर और हार्ट रेट दोनों बढ़ जाता है। तो इसमें जो हम कॉम्बिनेशन बैठाते हैं और सहन करते हैं उसको हम एक्लेमेटाइजेशन कहते हैं। क्या कहते हैं? एक्लेमेटाइजेशन।
तो अलग अलग जलवायु, विशेषकर पर्यावरण, तापमान और भौगोलिक उन्नयन में परिवर्तन हेतु किसी व्यक्ति के शारीरिक समायोजन को हम एक्लेमेटाइजेशन कहते हैं। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, एलिसा जांच किसका पता लगाने के लिए किया जाता है? दोस्तों एलिसा और वेस्टर्न ब्लोट पद्धति, ये दोनों पद्धति जो है एड्स एच आई वी संक्रमण को पता लगाने के लिए किया जाता है। एच I we संक्रमण तीन कारणों से होता है, असुरक्षित यौन संबंध और रक्त आधार यानी कि रक्त देना उसी सुई सिरिंज से द्वारा, और माँ के गर्भ में बच्चे को। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, इनमें से कौन सकारात्मक खेलकूद माहौल के लिए सही अनिवार्य तत्व है? तो दोस्तों यहाँ पे आपका सकारात्मक खेलकूद माहौल के लिए अनिवार्य तत्व है प्राकृतिक जलवायु दशाएं कैसा है, ये भी मैटर करता है, समाज की संस्कृति और परंपरा, अधिकारी और दर्शकों का रवैया व्यवहार कैसा है, माता पिता और खिलाड़ियों का रवैया व्यवहार कैसा है, ये सभी चीज़ें मैटर करती हैं। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों ये था आज के सेशन में अड़तीस MCQ questions. I hope कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा। जिस भी क्वेश्चन पे डाउट होगा कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए जिससे और लोगों तक वीडियो पहुँच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।